बारती कलाकार अक्षे कुमार का जन्म नौ सितम बर 1967 को पंजाब के अम्रित सर में हुआ था उनका असली नाम राजीव हरी ओम है उनके पिता एक सरकारी करमचारी थे वे दिल्ली के चाननी चोक में बड़े हुए और बाद में वे मुंबई के कूली वाड़ा गए उन्होंने अपनी सिक्षा डौन बास्को स्कूल में ग्रहन की उन्होंने अपनी महाविद्यालीन सिक्षा गुरु नानक कॉलेज से ग्रहन की जहां जनपाल सिंग के साथ उन्होंने खेलों में भी हिस्सा लिया बाद में वे मारसल आर्ट के अभ्यास के लिए बेंकॉक गये और वहीं उन्होंने एक शेप के रुप में भी काम किया बाद में वे अपनी खुद की मर्सलार्ड स्कुल शुरू करने के लिए वापस मुंबाई आये। उनका एक विद्यार थी जो फोटोग्राफर था वो उन्हें एक मॉडल वानता था और उनकी तस्वीरे लिया करता था। अक्षे को दो गंटों तक कैमरा के सामने पोस देने के लिए पांच जार रुपे मिलते थे। इसलिए उन्होंने मॉडल बनना पसंद किया। उनकी पहली फिल्म दीदार थी जो प्रमोज चकरवर्ती के निर्देशन में बनी थी। ट्विंकल खन्ना के साथ 14 जनवरी 2001 को शा प्रवात की। फिर बाद में 1992 में उन्होंने एक सफल फिल्म खेलाडी में अभिनय किया। 1994 में उन्होंने अपनी पहली एक्शन फिल्म मैं खेलाडी तू अनाडी और फिर मोहरा में अभिनय किया। जो उस समय साल की सर्वस्रेश्ट फिल्म भी मानी गई थी। बाद में उ सुचित किया गया था। बाद में इसे साल अक्षे ने दो सफल फिल्म सुहाग और ऐलान का निर्माण किया। और इसके लिए उन्हें उस साल का सबसे सफल एक्टर का खिताब दिया गया। 1995 में उन्होंने एक हिट फिल्म सबसे बड़ा खिलाडी में अभिने किया, खिलाडी सिरिश की हर फिल्म ने उन्हें बहुत बड़ी सफलता दिलाई, बाद में 1996 में खिलाडी सिरिश की एक और फिल्म उन्होंने खिलाडी का खिलाडी की, जो फिर से साल की सबसे सफल और हिट पिल्म बनी 1997 में अक्षे ने दिल तो पागल है में सहय कलाकार की भूमी का निभाई जिसके लिए उनका नाम फिल्म-फियर के सर्वस्ट्रेश्ट सह कलाकार की सुची में शामिल किया गया और बाद में खिलाडीसरिश की एक और फिल्म Mr. and Mrs. खिलाडी में उन्होंने खास्य कमाई तो नहीं की लेकिन आलचकों की नजर में सफल रही साल 2000 में उन्होंने उनकी सबसे बड़ी हिट फिल्म हिरा फेरी में अभिने किया बाद में उन्होंने एक रोमांटिक फिल्म धड़कन की जो समय ज़ादो सफल नहीं रही फिर साल 2001 में अक्षे कुमार ने पहली बार अजनवी फिल्म में विलेन यानी नगेटिव किरतार की भूमी का निभाई उस फिल्म में उनके अभिने के लिए बहुत तारिफ की गई और इसलिए उन्हें फिल्म फेर का बेस्ट विलेन का ओवार्ड भी दिया गया बाद में अक्षे ने कुछ ड्रामेटिक किरतार अभिने किया फिर हेरा फेरी को बकस ओफिस पर एक बड़ी सफल्ता मिली उससी साल के अंत में उन्होंने एक ओर हास से फिल्म भागम भाग की जिसे फिर बड़ी का शिर्षक दिया गया क्यूंकि एकी साल में उन्होंने पांच सफल फिल्में दी थी बाद में अक्षय फिर अपनी नई फिल्म सिंगिस किंग लेकर आए जिसे दुबारा दर्शकों का मन चाह प्रतिशात मिला इसे साल अक्षय गुमार ने छोटे स्क्रिन पे आने का भी नि बेल में बनी अक्षय कुमार की कुछ हेट फिल्में इस प्रकार है मैं खिलाडी तुव नारी सबसे बड़ा खिलाडी मिस्टर औन मिसिस खिलाडी इंटरनेशनल खिलाडी खिलाडी 420 अंदाज गरम मसाला नमस्ते लंगन वेलकम सिंगिस किंग हाउसपुल रावडी राठ खिलाडी 786 वन्स अपन टाइम अन मंबई दोबारा हॉलिडे एंटर्टेन्मेंड बेबी गब्बर इस बैक प्रदर सिंह इंस ब्लिंग टॉलेट एक क्रिम कथा जो अभी अभी सबसे सफल फिल्म रही तो येद फ्रेंड सुपरिश्ट्वार अक्षय कुमार का जीवन पर अजये खिल्टेव